हेलो साथियों, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं Faheem, welcome back to the channel Fayeem vlog. साथियों, ये जो स्क्रीन पर बकरा देख रहे हैं ये पीपीआर बीमारी से पीड़ित है और पीपीआर की लास्ट स्टेज में भी है ये, क्योंकि यहाँ पर ये सांस लेते में कराह रहा है और साथ ही साथ इसके मुंह से बहुत ज़्यादा झाग आ रहे हैं और साथ ही साथ इसके मुंह में साथियों जख्म बन रहे हैं, लूज मोशन भी कर रहा है। और यहाँ पर ऑनर का कहना है कि ये पाँच दिन हो गए हैं इसने खाना पीना बिल्कुल बंद कर दिया है। शुरुआती में जो लक्षण आए, जो हमने इसकी केस हिस्ट्री ली है, शुरुआत में इसको 105 फीवर आया था और वो फीवर साथियों इसकी देसी दवाई करते रहे और फिर उन्होंने इंग्लिश treatment कराया, तो कुछ रिलीफ ना होने की वजह से साथियों ये दो दिन से इसका इलाज करा रहे थे, लेकिन साथियों अब हम हमें इन्हें इन्होंने कंफर्म किया है कि हमारे बकरे की स्थिति ज़्यादा ख़राब है, आप इसको देख लीजिए। इस ठीक इसी तरह का बकरा मैंने साथियों इनके पड़ोस में देखा था। अभी मैं आपको उसको पूरी वीडियो दिखाऊंगा। जो मैंने बकरा देखा वो जुगाली कर रहा है ऊपर छत पे बैठ के, और साथ ही साथ अगर उसका थंबनेल में मैं दिखाऊंगा जो मैंने बकरा इसी सेम कंडीशन का बिल्कुल ठीक करा है, लेकिन उस बकरे के कान पर वाइट स्पॉट कम थे, लेकिन इसके पूरे कान पर बहुत ज़्यादा स्पॉट हैं और ये बकरा साथियों उस बकरे से काफ़ी बड़ा है। इसकी ठीक होने की वीडियो में साथियों कम्प्लीटली दिखाने वाला हूँ। तो इस बीमारी में पीपीआर के जो लक्षण हैं साथियों, सबसे पहले तो हमें ये सभी को पता होना चाहिए। पीपीआर के लक्षण जो आते हैं शुरुआत में 105, 106 तक टेम्परेचर जाता है, कभी-कभी 107 तक टेम्परेचर भी जाता है शुरुआत में। जानवर सुस्त हो जाता है, चारा खाना पीना बिल्कुल बंद कर देता है और साथ ही साथ उसके मुंह में साथियों शुरुआती लक्ष-, शुरुआती जो लक्षण है उनमें जख्म नहीं बनते हैं, कम से कम तीन दिन में जाके ही जख्म बनते हैं। तो ऐसी स्थिति में ये साथियों इसको शुरुआत में बुखार आया था, फीवर आया था, इन्होंने जनरली इसका treatment कराया, लेकिन साथियों कुछ रिलीफ ना होने की वजह से इसके मुंह से झाग आने लगे, अंदर वाइट वाइट साथियों दाने निकलने लगे और जख्म बनने लगे और इसका साथियों मुंह बिल्कुल फल फलने लगा। तो यहाँ पर जब हम इसको आए तो साथियों इसका मुंह की अच्छी तरह हमने ग्लिसरीन से पहले साफ़ सफाई कराई इसकी, और फिर फिटकरी के पानी से हमने इसका जो मल है, जो गंध है, जो इन्फेक्शन भरा हुआ है, जो साथियों इसके मुंह आ रहा है, उसको अच्छी तरह हमने इसको धुलवाया रगड़ रगड़ के, क्योंकि जो भी साथियों इसमें मल जमा हुआ है, गंध जमी हुई है, उसको बाहर निकलेगा और जख्म जब ताज़ी होगा और एंटीबायोटिक्स अच्छे लगेंगे साथियों, तो साथियों जानवर जल्दी ठीक हो जाएगा। कभी भी पीपीआर में जानवर के मुंह में जख्म हो रहे हैं तो उसको ग्लिसरीन से आप साफ़ सफाई करें रोज़ाना सुबह शाम, और उसकी दिन में दो बार कम से कम फिटकरी से अच्छी तरह रगड़ के मुंह के अंदर जो छाले निकल रहे हैं साथियों वहाँ पर उसकी धुलाई करें, तो इससे आपका बकरा जो है जल्दी ठीक हो जाएगा। झाग भी कम आएंगे क्योंकि इसमें झाग बहुत ज़्यादा आते हैं, मुंह आने की वजह से झाग आते हैं। Treatment हमें सिर्फ सिंपल करना है। Treatment में हमने जो इसको treatment दिया है वो दिया है साथियों डीसी ढाई ग्राम का आता है। इसको हमने पूरे डीसी को दस एम एल में घोल सकते हैं। इसको अगर आप डोज बनाना चाहते हैं तो आप बॉडी वेट के हिसाब से डोज बना बना सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर कई बकरे हैं, इनके सभी को मैंने वैक्सीन मेडिसिन लगाने वाला हूँ। तो मैंने यहाँ पर डीसी दस एम एल में डाइल्यूट करके इसको ढाई एम एल इस बकरे को मैंने डीप इंटरमस्कुलर लगाया है और यहाँ पर इसको फीवर भी बना हुआ है, तो फीवर में मैंने मेलोक्सिकैम पैरासीटामोल दिया है। कुछ खा नहीं रहा है कई दिनों से, तो साथियों यहाँ पर मैंने इसको एविल विथ बी कॉम्प्लेक्स दोनों मिक्स करके साथियों इसको दिया है। कमजोरी के लिए मैंने आप इसमें ट्राइबीबैट भी लगा सकते हैं, जो कमजोरी वीकनेस ना आए। और यहाँ पर साथियों अगर ऐसी सिचुएशन में बकरे के नाक से, नॉस्ट्रिल से साथियों म्यूकस आ रहा है, झाग आ रहे हैं, सांस लेने में परेशानी हो रही है, तो यहाँ पर आपने ह्यूमन में जो भाप लगाते हैं, ह्यूमन में जो भाप लगाने वाली मशीन होती है वो आपने लेनी है और उसको सुबह शाम जो इंजेक्शन आते हैं भाप लगाने के, ब्यूटाकॉट और लिवोलियन इंजेक्शन आते हैं, उस इंजेक्शन को आधा आधा आपने सुबह शाम मशीन में डालकर साथियों बकरे को कम से कम पंद्रह से बीस मिनट तक भाप लगानी है। ये वो बकरा साथियों जो आप ऊपर देख रहे हैं, जो ऊपर बैठा हुआ है, ये बकरा भी रेड कलर का है। इसको पहले पीपीआर हुआ था, इनकी पड़ोस में ही था, ये बिल्कुल ठीक हो गया है। और आफ्टर तीन दिन के बाद साथियों इस बकरी की भी रिकवरी हो गई है। ये देख सकते हैं इसका जो मुंह है बिल्कुल साथियों नॉर्मल हो गया है, किसी प्रकार का जख्म नहीं है। अब यहाँ पर हमने इलाज करने के बाद ये बकरा साथियों जुगाली कर रहा है जो ऊपर बैठा है। इसके कान पर स्पॉट कम है, ये देख सकते हैं। और इसके जो कान जो अब एक्चुअल में बीमार चल रहा था और ये ठीक हो चुका हो चुका है, जो रिकवर वाला है साथियों, इसके कान पे बहुत ही कम, बहुत ही ज़्यादा स्पॉट है, वाइट स्पॉट। दो, दोनों बकरे साथियों एक से लगते हैं। तो मैं ज़्यादातर अपने अरे आपने लगा रहे यार तेरे अपने लगा मुंह दिखाओ।
अरे रुक। अपना लगा दे भाई।
अब तो माशाल्लाह ठीक है बिल्कुल है।
हाँ।
मुंह दिखाइए, मुंह फ्रेश है अंदर से,
फ्रेश फ्रेश
चारा वारा खा रहा कुछ?
हाँ।
खूब।
बहुत बुरी कंडीशन होगी इसकी ना,
अरे आगे बचने को उम्मीद हो रही।
हम्म, मुश्किल से बचा है अभी।
ए था इसके बाल कैसे हो गए? इसके बाल। गंजा साटी।
ये आ जाएंगे, बाल आ जाएंगे, सब बाल आ जाएंगे।
सवाल है।
आ जाएंगे।
छोड़ो बेटा, छोड़ दो, छोड़ दो, अब छोड़ दो।
छोड़ दो।
जैसे कि आपने ऑनर के मुंह से सुना कि बकरा बिल्कुल ठीक है, किसी प्रकार का जख्म ने नहीं है और बचने की उम्मीद पे नहीं थी। जिस तरह से साथियों सांस ले रहा था, मुंह से झाग आ रहे थे और मुंह में जख्म बने हुए थे, पाँच दिन से कुछ नहीं खा रहा था। treatment के बाद साथियों नॉर्मल हो चुका है। ठीक हमने पीपीआर में अगर ऐसी सिचुएशन बने कि बकरे के मुंह में झाग आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा जख्म है, खा नहीं जा रहा है, और सबसे ज़्यादा मेन लक्षण होता है इसमें, सबसे ज़्यादा सीरियस कंडीशन होती है वो है ब्रीथिंग की, क्योंकि इसमें बहुत ही ज़्यादा खतरनाक साथियों निमोनिया जैसे लक्षण आते हैं जो कि फेफड़ों पर, लंग्स पर अटैक करते हैं। जानवर को प्रॉपर साथियों सांस नहीं मिल पाती है और जिसकी वजह से साथियों जानवर डेथ हो जाते हैं पीपीआर में। तो निमोनिया का एंटीडोट जो है इस बीमारी में सबसे पहले आपने मैनुअली अगर ऐसे सिम्टम्स आ रहे हैं, बकरा बीमार चल रहा है कई दिनों से, निमोनिया बहुत ज़्यादा खतरनाक है, तो साथियों उसमें आपने भाप लगवानी है। भाप लगवाने से इस बीमारी में साथियों बहुत ही ज़्यादा शानदार रिजल्ट देखने को मिला। और आपने सिंपल एंटीबायोटिक, ज़्यादा कॉस्ट का भी इलाज नहीं है। पहली वीडियो में तो मैंने आपको दिखाया कि बहुत कॉस्ट का इलाज बैठा था, लेकिन साथियों इस वीडियो में नॉर्मली कॉस्ट का चालीस से पचास रुपए के इंजेक्शन आते हैं और जनरली आपने सुबह शाम लगाने होते हैं। एंटीपायरेटिक और एंटीबायोटिक साथियों जो जख्म सुखाने के लिए और बुखार को, फीवर को कम करने के लिए, ये लगातार आपने चार से पाँच दिन का कोर्स करना है सुबह शाम और बकरा आपका जनरली ठीक हो जाएगा। अब ये जो दूसरा बकरा है इनका साथियों, ये भी इन्फेक्टेड है हल्का सा, तो यहाँ पर हम इसको भी डोज लगाने वाले हैं। तो साथियों डेयरी फार्मिंग में जब भी आप ऐसी सोच रहे हैं या गोट फार्मिंग में करने की सोच रहे हैं तो सबसे पहले उनकी बीमारी, रख रखाव और बचाव, इन चीज़ों के बारे में पता होनी चाहिए और बीमारियों की बेसिक नॉलेज के बारे में पता होना चाहिए। अब यहाँ पर इनकी जो लॉट है, इन सभी में हमें कलवाई का छिड़काव करना है, बाड़े की साफ़ सफाई रखनी है और जो बकरे इन्फेक्टेड हैं साथियों उनको दूर रखना है, अलग लॉट में रखना है और ऐसी सिचुएशन में हमें कभी भी साथियों नज़रअंदाज नहीं करने चाहिए। और इसमें जो लूज़ मोशन की मैं बात करूं, अगर बकरा नॉर्मल हो जाता है, ठीक हो जाता है, तो उसकी तुरंत से तुरंत डिवॉर्मिंग करें, पेट की कीड़ों की दवा दें। जानवर पीपीआर बीमारी में आने से उनकी भूख साथियों एंटीबायोटिक लगने की वजह से ख़त्म हो जाती है, कम हो जाती है, चारा दाना अच्छे से नहीं खा पाते हैं और जानवर साथियों बिल्कुल दुबले पतले हो जाती हैं। तो ऐसी सिचुएशन में हमें साथियों उनको जब ठीक हो जाएं, रिकवर हो जाएं, तो उन्हें लीवर टॉनिक देना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि लीवर टॉनिक से साथियों जो उनके माइक्रोफ्लोरा डेड हुए हैं, भूख नहीं लग रही है, वजन नहीं पकड़ पा रहा है, खाने का बच्चे का जी नहीं कर रहा है, तो वहाँ पर आप उनको लीवर टॉनिक सुबह शाम कम से कम दस दस एम एल आप उनको दे सकते हैं। क्योंकि साथियों इस कंडीशन में जानवर को एंटीबायोटिक सुबह शाम लगते हैं, तो इसकी वजह से जानवर सूख जाता है, कमज़ोर हो जाता है, दुबला पतला हो जाता है। तो इस तरह से आपने इलाज करना है, बाड़े की साफ़ सफाई रखनी है, क्योंकि साथियों पीपीआर के मैं कई केस अब तक ला चुका हूँ, कई वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, तो सावधान हो जाएं, सतर्क हो जाएं। वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें। Thank you, धन्यवाद, शुक्रिया।
मुँह दिखाइए, मुँह फ्रेश है अंदर से।
फ्रेश फ्रेश।